बीजेपी सांसद सुशील मोदी और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह आमने सामने नजर आ रहे हैं। दरअसल Bihar सरकार के मंत्री कार्तिकेय कुमार का इस्तीफा कराया गया, जिस तरीके से उन पर अपहरण के मामले में केस चल रहा था, जिसको लेकर के देखिए पहले तो उनका मंत्रालय बदला गया, फिर रात होते होते कार्तिक सिंह ने खुद से ही CM NitishKumar को अपना इस्तीफा सौंप दिया। तो ऐसे में देखिए सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट करते हुए सरकार को और CM NitishKumar को कटघरे में खड़ा किया है। तो अब इसका जवाब देखिए जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने जवाब दिया है। जवाब देते हुए फेसबुक पोस्ट के माध्यम से क्या कुछ लिखा है वो हम आपको तस्वीर के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, मंत्री कार्तिकेय सिंह की फजीहत को लेकर अब जेडीयू ने भी अपनी चुप्पी तोड़ दी है। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के बयान पर पलटवार किया है। उन्होंने मोदी पर हमला बोलते हुए कहा है, चलनी दूसरे सूप को। ललन सिंह ने एक के बाद एक ट्वीट करते हुए सुशील मोदी को सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा है, सुशील मोदी जी नीतीश जी को चुनौती देने से पहले अपने गिरबान में झांक लें, उत्तर प्रदेश सरकार के कारनामों को ही देख लें। यूपी के मंत्री श्री राकेश सचान को कितने साल की सजा हुई? सजा याफ्ता होने के बाद भी मंत्री बने हैं कि नहीं? मंत्री जी अदालत से सजा की कॉपी लेकर भाग गए। कुछ बोलने से पहले थोड़ी तो शर्मिंदगी का एहसास कीजिए। नीतीश जी को ज्ञान देने की जरूरत नहीं है। एक कहावत है, चलनी दूसरे सूप को जिसमें खुद बहत्तर छेद। नैतिकता का पाठ पढ़ाने से पहले अपनी नैतिकता का भी आकलन कर लें। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने आगे कहा, लखीमपुर खीरी का जवाब भी जनता आपसे जानना चाहती है। जरा मुंह हो तो खोलिए, कुछ तो बोलिए और जरा यह भी बताइए कि लखीमपुर खीरी की घटना पर सर्वोच्च न्यायालय ने क्या-क्या टिप्पणियां की थी। आपकी उत्तर प्रदेश सरकार पर आत्ममंथन कीजिए, चिंतन मनन कीजिए, तब बोलिए। तो जिस तरीके से लगातार देखिए वार और पलटवार जारी है, जहां एक तरफ सुशील कुमार मोदी ने कार्तिकेय सिंह के इस्तीफे को लेकर के कहा है कि और विकेट गिरेंगी, उसके बाद देखिए सुशील को, सु, आ, सुशील कुमार मोदी का जवाब देते हुए जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मोर्चा संभाल लिया और उनके बयानों का जवाब दिया है, उनके ट्वीट का जवाब दिया है। और जिस तरीके से गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मिनिस्टर राकेश सचान के खिलाफ अपनी सजा की फाइल लेकर कोर्ट से भागने का आरोप लगा था। कानपुर की एक अदालत ने सचान को एक मामले में दोषी ठहराया था, लेकिन अदालत के सजा सुनाने के पहले ही मंत्री महोदय अपने वकील की मदद से दोष सिद्धि आदेश की मूल प्रति प्रति लेकर ही भाग निकले। तो देखिए Bihar में जिस तरीके से जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं CM NitishKumar, उसी के तहत उन्होंने kartikeysingh का पहले जो कि कानून मंत्री बनाए गए, पहले तो उनका विभाग बदला गया, जब पूरी तरीके से घिरती नजर आई सरकार तो उसके बाद देखिए अब विभाग बदल कर को खाद गन्ना उद्योग मंत्री बनाया गया। फिर रातों रात जब एक तारीख यानी कि आज कोर्ट में सुनवाई चल रही है तो उससे पहले देखिए कि गिर-, हो सकता है गिरफ्तारी हो, क्या कुछ हो, कोर्ट का बात है। लेकिन कोर्ट जाने से पहले CM NitishKumar जो कि जीरो टॉलरेंस और सुशासन बाबू की जो छवि है उनको फिर से सुधारते हुए, फिर से उसी ट्रैक पर चलते हुए अपने मंत्री का इस्तीफा ले लिया और अपने विपक्षी पार्टियों को जवाब दिया है कि देखिए हमने अपने मंत्री को नहीं बचाया है, उनसे हमने इस्तीफा ले लिया है, कोर्ट हम मंत्री बना करके नहीं भेजेंगे। तो साफ छवि फिर से बताता है Bihar सरकार का और NitishKumar का सुशासन बाबू की। लेकिन सुशील कुमार मोदी यहाँ भी घेरने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका जवाब ललन सिंह जो कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने साफ तौर पर दे दिया है। चलनी दूसरे सूप को जिसमें खुद ही बहत्तर छेद। फिलहाल इस खबर में इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं किसी बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।